हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel Hot Controversy. Bollywood stars की लव लाइफ के किस्से आए दिन सुर्खियां बटोरते रहते हैं। बी टाउन के गलियारों में रिश्तों का जुड़ना और बिगड़ना आम बात है, लेकिन कई बार इनके बिगड़ते रिश्तों का कारण पता नहीं चलता। ऐसे ही एक रिश्ता abhishekbachchan और karismakapoor का था। दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे, बात शादी तक भी पहुंच गई थी, दोनों की सगाई भी हो गई थी, लेकिन फिर अचानक दोनों की राहें अलग हो गईं। खबरें तो ये तक आ रही थी कि Jaya बच्चन नहीं चाहती थी कि उनकी बहू शादी के बाद काम करे, वहीं करिश्मा को ये शर्त नामंजूर थी। वहीं करिश्मा की मां बबीता को अभिषेक पसंद नहीं थे। इसकी एक वजह यह भी थी कि अभिषेक की फिल्में फ्लॉप पे फ्लॉप हो रही थीं, वहीं करिश्मा अपने वक्त की टॉप एक्ट्रेस में से एक थी। अब सालों बाद दोनों के अलग होने का कारण पता चला है। दरअसल फिल्म निर्देशक सुनील दर्शन ने अपने एक इंटरव्यू में अभिषेक और करिश्मा के रिश्ते पर बात की। उन्होंने अपनी बात को शुरू करते हुए कहा, अभिषेक और करिश्मा दोनों ही अच्छे इंसान हैं, लेकिन शायद कुदरत को दोनों का साथ रहना मंजूर नहीं था। मैं उन्हें देखकर समझ गया था कि दोनों मेड फॉर ईच अदर नहीं हैं। दोनों के बीच अक्सर झगड़े हुआ करते थे। बता दें कि सुनील ने अभिषेक और करिश्मा के साथ फिल्म हाँ मैंने भी प्यार किया में काम किया था। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान ही अभिषेक और करिश्मा एक दूसरे को डेट कर रहे थे। सुनील दर्शन ने बताया कि अभिषेक और करिश्मा का रिश्ता कोई अफवाह नहीं बल्कि पूरी तरह सच है। दोनों एक दूसरे के बेहद करीब थे और शादी भी करने वाले थे। मैंने खुद करिश्मा अभिषेक की सगाई का फंक्शन अटेंड किया था, पर शादी से पहले ही दोनों का रिश्ता टूट गया। बातचीत को जारी रखते हुए सुनील दर्शन कहते हैं, अभिषेक और करिश्मा एक दूसरे के लिए परफेक्ट नहीं थे। दोनों के बीच कई सारी असमानताएं थीं। दोनों के बीच हर समय कलह चलती ही रहती थी। दोनों को देख मैं अक्सर यह सोचता रहता था कि क्या ये दोनों एक साथ रह पाएंगे। यूं तो अभिषेक काफ़ी प्यारे हैं और करिश्मा भी एक अच्छी इंसान है, लेकिन कुछ चीज़ों का फैसला सिर्फ किस्मत करती है। नियति को यह रिश्ता मंजूर नहीं था। बता दें कि अभिषेक और करिश्मा ने बिग बी के 60वें जन्मदिन पर अपनी सगाई की घोषणा की थी, लेकिन कुछ महीनों के अंदर ही ये रिश्ता टूट गया। हमें comment करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।